नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं Worker Voice. आज काफ़ी लोगों को इंतज़ार होगा कि 25 मार्च को जो दिल्ली का न्यूनतम वेतन है उसके केस की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में होनी थी और इसमें क्या हुआ, काफ़ी लोगों का सवाल आ चुका है। आज इसके बारे में जानेंगे। इसके साथ ये भी जानेंगे कि जो अभी दिल्ली का न्यूनतम वेतन कितना है, कितना कम से कम आपको मिलना चाहिए, और एक सवाल बार बार आता है कि जो एरियर बीच में था वो हमें कब मिलेगा। इन सभी बातों की जानकारी लेंगे। आइए हम आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताते हैं। दोस्तों, आपको याद होगा दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली सरकार द्वारा जारी जो सैंतीस प्रतिशत न्यूनतम वेतन का नोटिफिकेशन था उसको रद्द कर दिया था, जिसके बाद जो दिल्ली का न्यूनतम वेतन कम हो गया था, यानी कि पहले जितना था उतना हो गया था। उसके बाद दिल्ली सरकार ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट में एक अपील किया। उस अपील के बाद माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के मजदूरों के हक में फैसला देते हुए फिर से उस न्यूनतम वेतन, यानी कि दिल्ली की सरकार का जो न्यूनतम वेतन था सैंतीस प्रतिशत वृद्धि वाला, उसको फिर से रीइंस्टेट कर दिया, यानी कि उसको लागू कर दिया। उसके बाद सरकार को आदेश दिया गया तीन महीने के अंदर दिल्ली का न्यूनतम वेतन दोबारा से रिफिक्स करके लाने के लिए, जिसके बाद एक्ट के प्रावधान के अनुसार नई कमेटी बनाई गई और नई कमेटी के चार पाँच मीटिंग हुए और मीटिंग के बाद न्यूनतम वेतन तय किया गया। इन सभी बातों की जानकारी हम पहले दे चुके हैं, आपने अगर नहीं देखा होगा तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाकर के देख सकते हैं। इसके बाद सरकार के तरफ से जो न्यूनतम वेतन रिफिक्स किया गया उसको सुप्रीम कोर्ट के आगे पेश करना था और जिसकी सुनवाई आज यानी कि 25 मार्च 2019 को होनी थी, जिसके बारे में पहले भी हमने बताया था कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार 31 जनवरी जो है 30 महीना पूरा होता है, लेकिन जो रिफिक्स करने की जो प्रक्रिया है वो लगभग 15 फरवरी तक चली है, यानी कि थोड़ा सा 15-20 दिन का लेट हुआ। और उसके अनुसार पहले भी हमने आशंका जताई थी, हो सकता है आज के डेट में सुनवाई हो भी या ना भी हो। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आज जो सुनवाई होनी थी वो उसकी जो सुनवाई है वो 12/4 को होगी, यानी कि दो सप्ताह बाद। हो सकता है उस दिन सुनवाई हो भी और या फिर हो सकता है वो भी डेट आगे एक्सटेंड कर जाए, इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन इसके बाद आपका सवाल ये आता है कि इससे क्या न्यूनतम वेतन जो अभी लागू है, यानी कि कम से कम जो चौदह हज़ार है, क्या उस पर कोई फ़र्क पड़ेगा? बिल्कुल आप निश्चिंत रहें, जब तक कोर्ट का कोई इसके ऊपर ऑर्डर नहीं आता है तब तक जैसा का तैसा बना रहेगा। कुछ साथी ने यह भी पूछा था कि हर बार क्या होता है, मार्च में वीडीए यानी कि महंगाई भत्ते का नोटिफिकेशन निकलता है और कुछ हमारी सैलरी वृद्धि होती है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बिना क्या वो वृद्धि की जा सकती है? तो बिल्कुल आपका बिल्कुल वीडीए का नोटिफिकेशन निकलेगा और ये ऐसे भी एक अप्रैल से लागू होता है। कभी-कभी क्या होता है ना, दो दिन पहले नोटिफिकेशन आ जाता है और कभी-कभी चार दिन बाद भी आता है, तो इसके लिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे भी अप्रैल का जो वीडीए यानी कि महंगाई भत्ते के साथ बढ़ा हुआ जो वेतन है उसका लाभ आपको मई महीने में मिलता है, यानी कि मई के सैलरी में मिलता है। तो इस बीच कभी भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपको मिलेगा, उससे इसका कोई संबंध नहीं है। तीसरा एक जो सवाल काफ़ी लोग करते हैं वो ये पूछते हैं कि पीछे जो एरियर है वो कब मिलेगा हमें। इसके बारे में आपको बता दूं कि सबसे पहले जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी उसी समय माननीय कोर्ट ने कहा था कि जो एरियर का मुद्दा है वो कोर्ट देखेगी, यानी कि जब रिफिक्स करके वहाँ पे सुनवाई शुरू होगी, जैसे कि आज शुरू होने वाला था, आज नहीं हुआ, तो 12 का डेट बताया गया, यानी कि 12 अप्रैल का बताया गया, तो उसके बाद इसमें तय किया जाएगा कि आपको एरियर मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आप में से काफ़ी लोगों को ये भी नहीं पता है कि अभी न्यूनतम वेतन जो है दिल्ली का वो कम से कम चौदह हज़ार रुपया, यानी कि अनस्किल्ड का जो है वो चौदह हज़ार रुपया है। अगर आप जानना चाहते हैं कितना मिलना चाहिए, अगर आप नहीं जानते हैं तो यहाँ पे आई बटन क्लिक करके आप देख सकते हैं। इसके साथ ही बाकी जितना भी दिल्ली के न्यूनतम वेतन से जुड़ा हुआ हमारा वीडियो है उसकी जानकारी के लिए आप हमारा डिस्क्रिप्शन नीचे देखेंगे, हमारे पास जो भी जानकारी है वो सारा आपको लिंक नीचे मिल जाएगा, वहाँ जा कर के देख सकते हैं। आगे भी जो भी सुनवाई होगी, जो भी इस पे होगा, हम आपको एक एक इसका अपडेट देते रहेंगे। हमारी कोशिश होगी, पीछे भी हमने दिया है, जिन लोगों को न्यूनतम वेतन नहीं मिल रहा है उनको आगे आना होगा, उनको कंप्लेन करना होगा। उसके बिना मुझे नहीं लगता कोई दूसरा उपाय है। आपके बदला कोई दूसरा बोलेगा तो नहीं होगा। इसके लिए आरटीआई से भी नहीं होता है, इसके लिए आपको कंप्लेन लगाना होगा लेबर कमिश्नर के यहाँ, और उसके बाद ही आपका अगर नहीं दिया जा रहा है तो आप दस गुना हर्जाने की मांग कर सकते हैं। पीछे भी जो भी मैं बताता हूँ उसमें ये भी बताता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही विदा लेता हूँ, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।